तो Shahabuddin जी के मामला है, उनकी पत्नी की मामला है। Shahabuddin जी ने पंद्रह साल में राष्ट्रीय जनता दल को और जनता दल को बदनाम करके रख दिया। ए टू जेड की पार्टी तो सब पार्टियां हैं, इस थोड़े है जो राष्ट्रीय जनता दल में हर पार्टी में हर दल के हर समाज के लोग हैं। अरे मुसलमान वहाँ परेशान थे Shahabuddin जी से। तेजस्वी जी के बात है, उन्होंने बोला जो मेरी पार्टी ए टू जेड की पार्टी है, तो ए टू जेड के मतलब दो सीट पर होती है। 2003 में तेरह जादों का हत्या हुआ जिसमें लालू जी के संबंधी लोग था। शिवानंद तिवारी जी बिना पेनी के लोटा हैं। लालू जी को पशुपालन में इन्होंने जेल भेजवाया, जमीन घोटाला में इन्होंने नाम उजागर किया, जमीन को पूरा पेपर लेके प्रेस कॉन्फ्रेंस किया।
IVTV, देखता है इंडिया।
IVTV के तमाम डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, बिहार में इन दिनों राज्यसभा को लेकर के जो है सियासत वो कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है। आरजेडी के अंदर भी कहीं ना कहीं वो चीज़ें, अब वो बातें, अब रिएक्शन जो है वो जो है तमाम पार्टियों की तरफ से आने लगी है। और कहा यह जा रहा है, जब तेजस्वी बताते हैं ए टू जेड की पार्टी, तो क्या यही हुई ए टू जेड की पार्टी? क्योंकि इसमें तो एम वाई का खास तौर पर ख्याल रखा गया। हमारे साथ बातचीत करने के लिए Subhash Yadav जी हैं। Subhash Yadav पूर्व सांसद रहे हैं और आरजेडी में बेहद करीबी रहे हैं, तो इनमें लाजमी है जो इनसे चीज़ों को जानना और तमाम तरह की प्रतिक्रियाएं, उसके बाद इनसे बात करना कहीं ना कहीं लाजमी है। Subhash जी, ये बताइए, जिस प्रकार से tejashwi yadav लगातार जो एमएलसी के चुनाव हुए तो उनमें ये कहा गया था ए टू जेड की पार्टी है, लेकिन विगत दिनों कुछ ऐसे नामों की चर्चाएं जोर शोर से चल रही थी जो ये कहा जा रहा था जो, लेकिन अचानक lalu yadav पटना पहुंचते हैं और सारी चीज़ों को साइलेंट करते हुए नामों की घोषणा हो जाती है। क्या कहेंगे अब जो आरोप लगा रही है बीजेपी जदयू आरजेडी पर ए टू जेड की पार्टी नहीं है, क्या इसको सही मानते हैं?
देखिए, जो बीजेपी और जदयू जो आरोप लगा रही है या राष्ट्रीय अध्यक्ष जी आए हैं और चुनाव उन्होंने करा दिया, नॉमिनेशन करा दिया, जो भी हो, ए टू जेड की पार्टी तो सब पार्टियां हैं, इस थोड़े है जो राष्ट्रीय जनता दल में हर पार्टी में हर दल के हर समाज के लोग हैं। बाकी जहां तक तेजस्वी जी के बात है, उन्होंने बोला जो मेरी पार्टी ए टू जेड की पार्टी है, तो ए टू जेड के मतलब दो सीट पर होती है, उसके लिए सौ सवा सौ सीट रहेगा तब ना ए टू जेड के आदमी को सौ आदमी को बनाया जाएगा, दो सौ आदमी को बनाया जाएगा, हर जाति के लोगों को बनाया जाएगा। बाकी दो सीट मात्र बचल है, जिसमें एक मीसा भारती पहले से राज्यसभा रही है, उनको भेजना अनिवार्य था। एक नया कैंडिडेट जो मुसलमान है, जो अच्छे आदमी है, पढ़ल लिखल है, उसको भेजा गया। इनमें तीसरावा को भेजने के कहाँ सवाल उठती है?
नहीं, बीजेपी जदयू के लोग ये कह रहे हैं भाई आप कहे थे ए टू जेड की पार्टी है, परिवारवाद से बाहर निकल ही नहीं पाते हैं, आप एम एम समीकरण से बाहर निकल ही नहीं पाते हैं। क्या बीजेपी जदयू के दावों को सही मानते हैं आप?
नहीं नहीं, इनमें परिवार से बाहर निकलने का सवाल है। जब पहले से राजनीति आदमी कर रहा है, जो आदमी मेहनत करता है, वो अगर कुछ बनता है तो मैं परिवार के बात कहाँ से आती है? बिना मीसा के कुछ किए हुए थोड़े वो लालू जी बना दिए हैं। मीसा का योगदान है, तेजस्वी का योगदान है, तेज प्रताप का योगदान है, इसका मतलब क्या?
कहा यह जा रहा है जो Shahabuddin की पत्नी की भेजे जाने की संभावनाएं थी, लेकिन उधर समर्थक जो नाराजगी जता रहे हैं, और क्योंकि ये उन कहीं ना कहीं ये भी देखा जा रहा है जो वो कह रही है जब हम अपने कार्यकर्ताओं से विचार करके जो है पार्टी छोड़ने की बातें भी हो रही है।
देखिए, जहाँ तक Shahabuddin जी के मामला है, उनकी पत्नी की मामला है, Shahabuddin जी ने पंद्रह साल में राष्ट्रीय जनता दल को और जनता दल को बदनाम करके रख दिया। इतना क्राइम, इतना लूट, इतना हत्या कभी आदमी कोई देखता नहीं था। जहाँ तक ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ मुसलमान लोग को भी, जो विदेश से मुसलमान आते थे, दिल्ली घर पर बुलाकर तहसीली होती थी और घर पर बुलाकर तहसीली होती थी। अरे मुसलमान वहाँ परेशान थे Shahabuddin जी से।
क्या जो ये जो निर्णय लिया गया ये सही किया है,
बहुत अच्छा किए ना तो एक और क्राइम बढ़ता, राष्ट्रीय जनता दल को बदनामी होता। राज्यसभा नहीं भेज के बहुत अच्छा काम किया आदरणीय लालू प्रसाद जी।
लेकिन ये भी कह रहे हैं कुछ कुछ वर्ग जो है कुछ खिसकने की बातें भी सामने आती है।
वो ऐसे कहीं कुछ कोई नहीं जाने वाला है, कौन पूछता है? दूसरे पार्टी में कोई लेने वाला है? अपराधी विचार के लोगों को कौन पार्टी लेने वाला है? कोई पार्टी नहीं लेने वाला है। लालू जी ने छुटकारा पा लें, बहुत अच्छा होगा, समझ गए। वैसे आदमी को जो पार्टी को बदनाम किया, तेरह तेरह जादुओं को हत्या किया मठ के जमीन के लिए सिवान में 2003 की मामला है।
कहाँ पर
2003 में तेरह जादों को हत्या हुआ जिसमें लालू जी के संबंधी लोग था,
ये चीज़ें वहाँ मालूम नहीं चली थी।
पूरा मालूम चली थी। अरे भाई, आप वहाँ कौन आदमी को हत्या नहीं हुआ? कुशवाहा लोग को उसी तरह हत्या हुआ, जादुओं को उसी तरह हत्या हुआ। हमारे अवध बिहारी चौधरी को भतीजा को बांध के मारा गया, कोई बोला क्या? अरे भाई, तूती बोलती थी। वो तो बढ़िया हुआ जो लालू जी राज्यसभा नहीं भेजे ना तो फिर राष्ट्रीय जनता दल का बदनामी चालू हो जाएगा सिवान जिला में।
नहीं, आप इधर आए दोनों कई ऐसे बयान देते हैं जो परिवार के साथ आके बयान देते हैं, क्या इसको क्या माना जाए?
परिवार के मैं साथ नहीं हूँ, मैं सच्चाई बोलता हूँ, जो सच बात है उसको मैं बोलता हूँ। हम किसी परिवार के साथ नहीं है, ना राष्ट्रीय जनता दल के साथ है।
तो ठीक है, तो ये बताइए जो शिवानंद तिवारी बोल रहे हैं जो क्या कहते हैं तेजस्वी खाते बागडोर देना चाहिए, क्या अभी देने का अभी देने का सही समय है?
शिवानंद तिवारी शिवानंद तिवारी जी बिना पेनी के लोटा हैं। लालू जी को पशुपालन में इन्होंने जेल भेजवाया, जमीन घोटाला में इन्होंने नाम उजागर किया, जमीन को पूरा पेपर लेके प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। ये लोग क्या बात करेगा? ये लोग तो बिना पेनी के लोटा है, बेटा एमएलए बन गया है, अब बाबाई लूट रहे हैं, वही बेटा नहीं बनता तो फिर जदयू में या भाजपा में घूमल चलते। अरे भाई, ये लोग परेशान करके लालू जी से फायदा लिया है। ये लोग मदद कब किया है? ये लोग मदद कब किया है? कभी ये लोग मदद नहीं किया है। ये लोग ना कोई पार्टी देखा है ना दुनिया देखा है।
तो इन दो सीटों
लालू जी को नब्बे से अल्पमत की सरकार थी, अल्पमत के लगातार सरकार चली, ये लोग के बदौलत चली।
लालू जी के बदौलत चली और उसमें हम लोग का सहयोग था, घर के परिवार के लोगों का सहयोग था, बाहरी लोगों का किसी का सहयोग नहीं था। कोई कहता है जो फलना बना दिए, चिल्ला बना दिए, सारी सारी गलत बात लोग बोलता है।
लोग ये भी कह रहे हैं बदनाम करने में आप, आप ये रहा आप लोग का ये,
क्या बदनाम किए? एफ आई आर हुआ है क्या? अपहरण किए हैं क्या? मर्डर किए हैं क्या? है एफ आई आर है? और जो किया वो तब होगा है? चालीस गो पचास गो केस है, मुकदमा है, जो जैसा किया वैसा भोग रहा है।
तो आप इसको सुभाष जी सही मानते हैं जो टिकट अगर सही जगह दिया गया उनके जगह उनको उसको उसको दिया जाना कहीं ना कहीं गलत था।
एकदम गलत था, क्राइम के सीमा फिर पार करता सिवान में, इसलिए रोका गया, बहुत अच्छा हुआ, रोका गया, बहुत अच्छा हुआ, अच्छे आदमी को दिया गया है टिकट। इसके लिए मैं राष्ट्रीय जनता दल को धन्यवाद देता हूँ लालू जी को।
देखिए बातें सियासत में चलेगी, जैसे सुभाष जी जो हैं जो हैं अब सिंपैथी कहीं ना कहीं दिखा रहे हैं, तो क्या बोलिएगा उन लोगों
कोई संपत्ति नहीं है, सच्चाई है, सही बात है। जो सही काम हुआ है उसको सही हुआ है।
जो गलत है उसको गलत।
कितना ही लोग क्राइम किया है वो झेले हैं हम लोग, हम लोग परेशान हुए हैं इन लोग को संभालते संभालते। ये लोग क्या बात करेगा? लालू जी से हर आदमी फायदा उठाया, बाकी मदद कौन किया? कौन नहीं मदद किया। दुनिया जहां लोग बोल रहे हैं जो हम नेता विरोधी दल बनाए, फलना चीज बनाए, अरे भाई मंगनी बनाए, आपको लालू जी ने बचाया है। आप शिवचंद्र झा जी के हत्या में आपका साजिश में नाम चल रहा था, लालू जी ने आगे बढ़ के मदद किया है। Shahabuddin को एफ आई आर हुआ था अठासी में, लालू जी ने मदद किया है। पहले ही से एफ आई आर था उनके ऊपर।
कई लोग हैं जो उनके सपोर्ट में लिख रहे हैं फेसबुक, उनको टिकट मिलना चाहिए, कई ऐसे लोग हैं।
गलत लोग लिख रहे हैं ना, गलत लिख रहे हैं, उनको लोकसभा के सीट तो मिलता है, चुनाव तो लड़ती है। अब राज्यसभा में कहाँ से दो आदमी के भेजना ही था, दो आदमी को चल गए, तीसरा में कहाँ से जाता भाई?
मतलब ये आ, क्या लग रहा है अभी सही समय है जो आपके भांजे तेजस्वी खाते में राष्ट्रीय पार्टी ये पार्टी का बागडोर देना चाहिए या फिर लालू जी भी सही है?
नहीं, ये गलत है। जब तक लालू जी जिंदा है किसी को नहीं देना चाहिए। ये पार्टी उन्हीं के नेतृत्व में सही चलेगा, न तो घर बिखर जाएगा। नहीं, सच्चाई बोल रहे हैं ना हम, लबर सट बात नहीं न बोलते हैं हम, इधर उधर के बात नहीं न बोलते, हम सच्चाई बोलते हैं। लालू जी ने खुद बना है, आप परिवार के सहयोग से बना है, कोई में बाहरी आदमी को कोई कहीं मतलब नहीं है।
तो Shahabuddin के बारे में आप इतना बातें जो कर रहे हैं, कई ऐसे लोग हैं जो उसके हिमायती है, हम के लोग कई लोग हैं और तमाम पार्टी के जो कह रहे हैं जो उनको भेजना चाहिए, या अन्याय किया है, गलत किया है, उसके बारे में क्या कहेंगे?
वो लोग के क्या पता है, वो लोग का जन्म कहिया क्या है, वो लोग के जन्म कहिया, राजनीति में को कहिया आया लोग है। हम लोग उन्नीस सौ पचासी से पटना में रहते हैं, तो हम लोग जानते हैं पचासी में क्या होता था। जो पचासी में नहीं था उसको क्या पता है, नब्बे में जो नहीं था उसको क्या पता है, पंचानवे में जो नहीं था उसको क्या पता है।
बहुत दिक्कत है। कहना ये लोग खराब किए थे माहौल को।
हाँ, अगल बगल अगल बगल के लोग जो थे ये हवा बना के अपन रोटी सेकते थे, क्राइम करते थे, अपहरण करते थे, लूट करते थे।
ये लोग क्या बात करेगा? यही Shahabuddin जी थे और बिहारी चौधरी को खोजले चलते थे सैंतालीस लेके मारने के लिए। मंत्री रहते, ग्रामीण विकास मंत्री थे अवध बिहारी चौधरी, अब भतीजा को बांध के मारा था अपना घर पर। है कोई ऐसा काम करता है, पार्टी के एमएलए को, भाई भतीजा को कोई मरता है? तो वैसे लोग हैं वो। वो कुशवाहा को और यादव को कितना हत्या सिवान में हुआ है, वहाँ के लोगों को पूछिएगा, समझ गए?
क्या लग रहा है और पार्टी उनको सहारा देगी?
पार्टी सहारा दे या नहीं दे उसमें हम कहाँ हैं। बाकी जो सच्चाई है हमने बताया। लालू जी भी परेशान थे Shahabuddin से, लालू जी भी परेशान थे, पार्टी भी परेशान थी, सरकार भी परेशान थी, कोई सभ्य आदमी नहीं थे।
चलिए, तो ये हमारे साथ Subhash Yadav जी थे, जिन जिनसे हम तमाम बातें मुद्दे पर बातें बात कर रहे थे। देखिए, इस वक्त राज्यसभा को लेकर इस प्रकार से कल राजद की तरफ से दो उम्मीदवारों ने नामांकन किया, मीसा भारती और फयाज अहमद। उसके बाद से Shahabuddin के समर्थकों में जो है तमाम तरह की बातें सामने आ रही थी जो उन्हें भेजना चाहिए। इन सब तमाम मुद्दों को लेकर सुभाष Subhash Yadav से बात कर रहे थे, क्योंकि आरजेडी में कई दफ़े और कई जो है बहुत दिनों तक लंबे समय तक जो है जुड़े रहे। तो तमाम बातें हमने की। बाकी इस ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। सहयोगी हीरा के साथ अंशु IVTV पटना।